सर्दियों में til gud की चिक्की या til gud ke laddo खाना किसे पसंद नहीं होता, लेकिन इसे बनाकर थोड़ी देर रखने के बाद ये काफ़ी कड़क हो जाते हैं, जिसे खाने में उतना मज़ा नहीं आता। तो इसलिए आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तिल और गुड़ से बनी हुई एक ऐसी रेसिपी जो कि एकदम नरम और मुलायम मुँह में डालते ही घुल जाए, ऐसी स्वादिष्ट मिठाई है। इसे आप एक बार बना कर रख लें और महीने भर तक आप इसे इंजॉय करें। ये कभी भी कड़क और खराब नहीं होगी।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम रखेंगे गैस के ऊपर एक कढ़ाई और इस कढ़ाई में मैंने लिया है एक लीटर Full Cream दूध। आप यहाँ पे कोई भी दूध ले सकते हैं जो भी आपके घर में यूज होता हो। एक बार दूध को अच्छी तरीके से चला देंगे और दूध को उबलने के लिए हम इसे गैस के ऊपर छोड़ देंगे। जब तक हमारा दूध उबल रहा है तब तक हम कर लेते हैं बाकी की तैयारी। तो एक बाउल में मैंने यहाँ पे लिया है दो cup Til. अगर आप इसे वजन से देखेंगे तो ये करीब 400 ग्राम है। मार्केट में दो से तीन तरीके के तिल आते हैं, आपको जो भी मिले आप उससे इसे बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे अनपॉलिश वाला तिल लिया है। अब हमने गैस के ऊपर रखी है एक कढ़ाई और इस कढ़ाई में हम डालेंगे तिल। तिल को आप भूनते समय गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इसे हमें चलाते हुए तब तक भूनना है जब तक कि तिल अच्छी तरीके से चटकने ना लगे और इससे अच्छी सी सौंधी सी खुशबू ना आने लगे। तिल को भूनने के लिए बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये चार से पाँच मिनट में अच्छी तरीके से भूनकर तैयार हो जाता है। इस तरीके से तिल को चारों तरफ से चलाते हुए हम इसे लगातार भूनेंगे ताकि जो हमारा तिल है वो चारों तरफ से इक्वल भूनकर तैयार हो। तिल हमारा अच्छी तरीके से भून चुका है और उसका कलर भी चेंज हो चुका है और तिल से काफी अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस तिल को एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। जब तक हमारा तिल ठंडा हो रहा है तब तक हम दूध को देख लेते हैं। दूध भी हमारा उबलना शुरू हो चुका है, तो इसे हम एक बार चला देंगे। इसे हम चला चला कर जो साइड साइड में मलाई जम रही उसे भी हम इसमें डालते जाएँगे। दूध को हम मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, तब तक हम बाकी का प्रोसेस कर लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पे लेंगे मिक्सिंग जार और जो हमने तिल को ठंडा होने के लिए रखा था वो भी हमारा अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है। तो इसे अब हम मिक्सी में डालकर इसे अच्छे से पीस लेंगे। एक मुट्ठी भुने हुए तिल को हम निकाल लेंगे। बाद में मैं बताऊँगी कि हम इस तिल का करेंगे क्या। तिल को पीसते समय आप एक बात का ध्यान रखें, जब आपका तिल अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए तभी आप उसको पीसें। अगर आपने तिल को गर्म पीसा तो तिल से जो तेल है वो रिलीज होने लगता है। और यहाँ पे आप एक बात का और भी ध्यान रखें कि मिक्सी को बंद चालू करके ही आप तिल को पीसें। और हमें इसे इस तरीके से दरदरा ही पीस कर तैयार करना है। अगर आपका तिल पीसते समय ठंडा हुआ रहेगा तो जब आप उसे पीसेंगे तो इस तरीके से पाउडर फॉर्म में हो जाएगा और अगर आपका तिल गर्म रहेगा तो वो पीसने के बाद बिल्कुल गीला हो जाएगा। तो जब भी आप तिल को पीसें तो उसे अच्छे से ठंडा कर लें। तिल को हमने पीस कर तैयार कर लिया है, तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और तब तक हम दूध को अच्छी तरीके से चला चला कर पका लेंगे।
तो दूध को पकाते पकाते दूध भी हमारा अच्छी तरीके से गाढ़ा हो चुका है और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल रबड़ी के फॉर्म में आ गया है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद हम इसमें डालेंगे 1 cup Gud. गुड़ आप अपने मिठास के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं और अगर आप यहाँ पे चाहें तो चीनी या देसी खांड भी डाली जा सकती है, लेकिन सर्दियों के मौसम में गुड़ और तिल काफ़ी खाया जाता है क्योंकि गुड़ और तिल की तासीर गर्म होती है। दूध और गुड़ को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ तिल जो हमने पीस कर पहले से रखा हुआ है। पिसा हुआ तिल डालने के बाद हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। तिल, गुड़ और दूध को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। फ्लेवर के लिए हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर। ये पूरी तरीके से Optional है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ 2 से 3 बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ काजू। आप यहाँ पे अपने मनपसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, और ये बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बनाया जा सकता है। सारी चीज़ों को चलाते हुए हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हम इस मिक्सचर को तब तक पकाएंगे जब तक ये कढ़ाई को खुद से ना छोड़ने लगे। और आप देखेंगे कि जो तिल है वो धीरे-धीरे तेल को रिलीज करना शुरू कर दिया है। तो धीरे-धीरे जो मिक्सचर है वो बिल्कुल जमने की कंसिस्टेंसी में आ गया है और मिक्सचर में भी हल्की सी शाइन आ गई है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को हम एक प्लेट में फटाफट जमा लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पहले से ही बर्फी की ट्रे को ग्रीस करके रखा हुआ है, इसी में सारे मिक्सचर को हम सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे जो तिल को पीसते समय हमने एक मुट्ठी तिल को निकाला था, उसी भुने हुए तिल से हम इसे ऊपर से डेकोरेट कर देंगे। तिल डालने के बाद हम इसे हल्का सा स्पैचुला से सेट कर देंगे। और इस बर्फी की खास बात यह है कि ये आधे घंटे में ही सेट होकर तैयार हो जाती है। बर्फी को जमाए हुए मुझे पूरा आधा घंटा हो चुका है और ये बर्फी अच्छी तरीके से सेट होकर तैयार हो चुकी है। बर्फी का जो ऊबड़ खाबड़ साइड्स था उसे मैंने काट कर निकाल दिया है। अब हम इस बर्फी को पीसेस में कट कर लेंगे। आपको बर्फी के पीसेस काटते ही समझ में आ रहा होगा कि जो हमारी बर्फी है कितनी सॉफ्ट और कितनी परफेक्ट बनी है। खाने में ये बर्फी तो til gud ki barfi है, लेकिन देखने में ये बिल्कुल मलाई बर्फी को टक्कर दे रही है। तो आप इसे til gud के कलाकंद भी कह सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है और बहुत ही हेल्दी है। और ये til gud की एक ऐसी मिठाई है जिसे हम जैसे लोग तो खा ही सकते हैं, लेकिन जिसके पास दांत भी नहीं वो भी इसे बड़े चाव से खा सकते हैं। तो इसे एक बार इस makar sankranti पर बनाना तो बनता है। तो इस रेसिपी को आप ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ makar sankranti एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।